नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? Mentally and Emotionally Strong kaise bane? आज एक ऐसा समय आ चुका है जहां हम मेंटली भी वीक हैं और इमोशनली तो पूछिए ही मत, धज्जियां ही उड़ी हुई हैं। देखा जाए तो ये दोनों चीज़ें कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ में चिपकी हुई भी हैं। अगर हम थोड़ा सा ध्यान से चलेंगे तो मेंटली स्ट्रांग करते हुए खुद को इमोशनली भी स्ट्रांग बना सकेंगे। क्लियर सोचना शुरू करें। किसी ने कुछ कह दिया है, पीछे आपकी लाइफ में कुछ हुआ है, आपके फेलियर्स, किसी और के फेलियर, किसी और की बातें, कहीं सुनी हुई बातें, रील्स में देखी हुई बातें, इसकी सुनी उसकी सुनी, हटाइए। आप खुद अपने आप में एक यूनिक इंसान हो। आप होते तो इस वाली सिचुएशन में कैसे सोचते, दूसरे क्या सोचते हैं, आपने अब तक कैसे सोचा है, वैसे हटा करके ज़रा ये देखो कि आप एक ब्रांड न्यू इंसान हो आज, और अब इसको सोच करके देखो, नहीं आ रहा, ऐसा सोचने में नहीं आ रहा, तो ऐसा सोचो कि अगर कोई मेंटली स्ट्रांग इंसान होता तो वो इस जगह पर कैसे सोचता। तब जाकर के आपके माइंड में एक आइडिया क्लिक करेगा और वो जैसे भी सोचता ना, अब उसको अपनी सोच बनाना शुरू करो कि आप इसको ऐसे सोच करके देखो। धीरे धीरे प्रैक्टिस से क्या होगा, आप मेंटली स्ट्रांग लोगों की तरह सोचना शुरू कर देंगे। बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं हम, बहुत बार वीक पड़ जाते हैं, हमें लगता है यार टूट रहे हैं, टूट रहे हैं, टूट रहे हैं। तो ये टूटना वर्ड बोलना बंद करो। आज के बाद वर्ड ही ज़्यादा यूज़ किया करो अपने लिए। मैं मेंटली स्ट्रांग हूँ, एफर्मेशन बोलो, बार बार बोलो, फील कराओ खुद को। देखो मेंटली स्ट्रांग लोग उसी चीज़ को कैसे हैंडल करते हैं, क्या करते हैं। करने की कोशिश करो, नकल मारो, फेक करो, लेकिन सोचो, सोचो। इससे क्या होगा, आपके जो माइंड के पैटर्न्स हैं ना, वो चेंज होने स्टार्ट हो जाएंगे। आप उस तरीके से सोचना शुरू कर दोगे जैसे मेंटली स्ट्रांग लोग सोचते हैं। अपने लिए क्लियर सोचना शुरू करो। मेरी फ्रेंड ने ऐसे बोल दिया था, मैंने रील में ऐसे देख लिया था, हाँ ये तो सच्ची बात है, सभी ऐसा बोलते हैं, हटाओ ना। मैं यूनिवर्स की एक संतान हूँ, बहुत ही प्यारी संतान हूँ, मैं प्योर सोल हूँ। अब प्योर सोल के नज़रिए से सोच करके देखूँ, एक स्ट्रॉन्ग होने के नज़रिए से ज़रा सोच करके देखूँ, तो मैं होती तो कैसे सोचती। ऐसे करते करते किसी को कॉपी कर लिया, किसी स्ट्रॉन्ग इंसान की सोच को वहाँ पर लगा दिया, फिर अपने आप को बार बार लगाया, धीरे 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 आप समझ जाएंगे कि कैसे स्ट्रॉन्ग होकर के सोचना शुरू करना है। यहाँ से क्लियर होना है। हर छोटी मोटी बात को ना अपने दिमाग में मत ले लो, हर छोटी मोटी बात को ना अपने दिल पर मत ले लो। ये है अब आपका इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनना।
बहुत बार ना हम लोगों की बातों को, लोगों के करने को, लोग हमारे साथ क्या करके जा रहे हैं, उसको बहुत महत्व दे देते हैं। इतना महत्व देना बंद करो। इतने भी इम्पोर्टेंट नहीं है उनकी वो चीज़ें जो आपको बोल दी गई हैं, और वो वही चीज़ें होंगी जो आपको नेगेटिव बोली गई होंगी, आपको झुकाने के लिए बोली गई होंगी, आपको गिराने के लिए बोली गई होंगी। इतनी इंपॉर्टेंस देते ही क्यों हो? धीरे धीरे वो देना बंद करो। ट्रस्ट मी, जब आप उनको इम्पोर्टेंस देना बंद करोगे, उनकी बातों को स्पेशली आप इम्पोर्टेंस देना बंद करोगे, आप इमोशनली आधी जंग तो वहीं जीत जाओगे। इम्पोर्टेंस देते हैं तब हम ज़्यादा टूट रहे होते हैं, mentally भी और इमोशनली भी। इमोशनली तो वहाँ पर हमारी धज्जियाँ उड़ रही होती हैं लिटरली, ठीक है। बहुत ज़्यादा हर बात को पर्सनली लेना भी बंद करो। बहुत बार ऐसा होता है कहीं कोई कुछ बोल रहा है, पर्सनली ले लेंगे उस बात को। कहीं कोई रील चल रही है, कोई रील हम ऐसे देख रहे हैं, उसको देख रहे हैं तो पर्सनली ले लिया हमने उस चीज़ को। हर चीज़ को पर्सनली क्यों ले रहे हो आप? हर चीज़ आपके लिए नहीं है भाई, हर चीज़ आपके लिए नहीं बोली गई है। हर चीज़ हर लड़की के लिए नहीं बोली गई है, हर चीज़ हर लड़के के लिए नहीं बोली गई है, हर चीज़ हर औरत के लिए नहीं बोली गई है, हर चीज़ हर आदमी के लिए नहीं बोली गई है, हर चीज़ हर बिजनेसमैन के लिए नहीं बोली गई है, हर चीज़ हर नौकरी वाले इंसान के लिए नहीं बोली गई है। तो आपने अपने ऊपर उसको लेकर के देखा है बार बार और उसको ऐसे आपने अपने माइंड के अंदर रख लिया है तो सच है, हाँ यार ऐसा तो होता है। करना बंद करो, हर चीज़ को पर्सनली लेना बंद करो, ठीक है, ओके ठीक है, बोला होगा किसी के लिए बोला होगा, मैं तो नहीं हूँ वो। अपने लिए जब आप क्लियरली सोचते हो, अपने लिए कुछ बाउंड्री सेट करते हो, इवन सोचने में भी, इवन वहाँ पर भी जहाँ पर आप टूट रहे होते हो, लोग आपके लिए कुछ बोल करके चले जाते हैं, किसी ने कुछ नेगेटिव बोल दिया, आप तो एकदम इमोशनली पूरी तरीके से डाउन हो गए। यहाँ पर आप अपनी सोच के अंदर ही एक बाउंड्री सेट करते हो, बोला होगा बोला होगा, मेरा ही नाम लेके बोला होगा, मेरी शक्ल पे देख के बोला होगा, मैं मानती ही नहीं कि यार आपने मेरे लिए बोला है। इतनी इंपॉर्टेंस आप उनकी उन बातों को देनी बंद करो जो एक्चुअली इंपॉर्टेंट नहीं है। वो आते हैं एक बारी बोल करके चले जाते हैं, हम सौ बारी बोलते हैं अपने अंदर। नहीं बोलना है यार, इतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं है उनकी बात, इतनी भी कोई पत्थर की लकीर नहीं है उनकी बात। जब आप ऐसे करते हो ना, धीरे धीरे उसकी प्रैक्टिस डालते हो ना, तो आप देखते हो कि आप mentally स्ट्रांग होते जा रहे हो। आप देखो कि Emotionally Strong लोग कैसे करते हैं, थोड़ी थोड़ी नकल मारनी शुरू कर दो, कुछ नहीं होता, सही चीज़ों को अपनाने में कोई दिक्कत नहीं है। आपने mentally वीक होने के लिए क्या किया बताओ? कुछ नहीं ना, बस लोगों को देखा, उनकी बातें पकड़ ली और उनके ऊपर एकदम अपने आप को हावी कर दिया, अपने दिमाग पर उनकी बातों को हावी कर दिया, यही किया ना। कितनी मेहनत का काम था, कुछ नहीं, बहुत आसानी से कर लिया आपने। अब थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी आपको, अच्छी चीज़ों को सही तरीके से कॉपी करके अपनी लाइफ में उतारने में कोई बुराई नहीं है। अगर उससे आपकी लाइफ अच्छी हो रही है, आप मेंटली स्ट्रांग बन रहे हो, इमोशनली स्ट्रांग बन रहे हो, तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है। और बनो, अपने लिए थोड़े से स्टैंड लिया करो, खड़े हो, हर बात को पर्सनली नहीं लेना है, हर बात पे रोना नहीं है, हर बात के ऊपर लोगों को ये नहीं दिखाना है कि हमें हर्ट हो गया है। अंदर जाइए कमरे में, अकेले में बैठ करके थोड़ी देर रो लीजिए, उसके बाद आंसू पोंछ करके हंसता मुस्कुराता चेहरा वापस लेकर के आइए, सामने वाले को दिखा दीजिए। क्योंकि आप जितना ज़्यादा सामने वालों को दिखा रहे होते हो और सामने वाले से डिमांड कर रहे होते हो, देखो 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 मैं इमोशनली वीक हूँ, तुमने मुझे ऐसा बोल दिया, मुझे दुख लग गया, वो लोग और करते हैं because आप मैनिफेस्ट कर रहे हो उसे, आप उसे अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी वीकनेस दिखा करके। अपने स्ट्रांग होने की पावर को दिखाओ। वीकनेस कभी आगे दिख गई तो दिख गई, बंदा गए वाह यार कभी होता ही नहीं है, आज हुआ है मतलब बड़ी बात है। तो इससे क्या होगा, आप एक मेंटली स्ट्रांग इंसान बनेंगे, प्रैक्टिस का काम है सारा का सारा, और इमोशनली स्ट्रांग इंसान बनेंगे, लाइफ चेंज हो जाएगी आपकी। ट्राई करके तो देखो, ठीक है। मेंटली स्ट्रांग लोगों की बातों को समझो, वो लोग कैसे उस सिचुएशन को हैंडल करते वो समझो। आप अपनी तरफ से ये सारे पुराने पचड़े, पुराने थॉट्स, ओल्ड बिलीफ्स को हटा करके क्लियर कैसे सोच सकते वो सोचो। हर बात को पर्सनली नहीं लेना है वो सोचो। हर बात अपने दिल में नहीं लगा लेनी है वो सोचो। हर बात से हर्ट नहीं होना है वो सोचो। अपने माइंड के अंदर अपनी थॉट्स को लेकर के कुछ बाउंड्रीज को सेट रखो। किसी ने कुछ बोल भी दिया, मैं मान ही नहीं रही मेरे लिए, बोल दिया बोल दिया, अपने लिए बोला होगा, उसके अंदर जो भरा होगा वही बोला होगा ना, मुझे क्या बोल सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको खुद समझ में आएगा कि आप कितने ज़्यादा स्ट्रांग बनते जा रहे हो। और प्रैक्टिस है, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि लोग हमारे तोड़ने का काम ज़्यादा करते हैं, जुड़ने का काम कम करते हैं। अपने ही हाथों से, अपने ही घुटनों को, अपनी ही कोहनियों को, अपने ही हाथों को झाड़ झोड़ करके उठना है और भागना है, ठीक है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से ढेर सारा प्यार, ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you all, Tata.